आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप rnfi में डिस्ट्रीब्यूटर कैसे बन सकते हैं। अगर आप rnfi में डिस्ट्रीब्यूटर बनते हैं, आप खुद से रिटेलर आईडी क्रिएट कर सकते हो और अपना खुद का एक नेटवर्क बनाकर काफी अच्छी इनकम कर सकते हैं। rnfi में आपको बैंकिंग एंड फाइनेंशियल सर्विसेज मिलती है। जो आप रिटेलर बनाएंगे वो retailer banking and financial services का काम कर सकते हैं। तो इस वीडियो में बने रहिए, मैं आपको डिटेल्स में दिखाने वाला हूं कि rnfi में कैसे आप डिस्ट्रीब्यूटर बनेंगे और क्या इसमें सर्विस मिलता है, क्या इसका कमीशन वगैरह रहता है, rnfi में डिस्ट्रीब्यूटर लॉगिन का डैशबोर्ड कैसा होता है और इसके साथ ही आप कैसे रिटेलर क्रिएट कर सकते हैं और कैसे आपको अपने डैशबोर्ड को इस्तेमाल करना है। और इसके साथ ही बताने वाला हूं कि आप इसकी आईडी कैसे ले सकते हैं और इसका क्या चार्ज रहेगा। सो गाइज, मैं हूं नीलेश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल super technology में आप सभी का स्वागत है। चलिए शुरू करते हैं। rnfi की ऑफिशियल दो वेबसाइट है, एक इनकी सर्विसेज की वेबसाइट है और दूसरी इनकी लॉगिन की, यानी सर्विसेज और लॉगिन की दोनों की वेबसाइट अलग-अलग है। इसमें आप लॉगिन कर सकते हैं और सर्विसेज की वेबसाइट पर आप यहाँ पर इनकी सर्विसेज चेक कर सकते हैं। यहाँ पर हम सबसे पहले इनकी सर्विसेज देख लेते हैं कि rnfi में आपको कौन-कौन सी सर्विसेज मिलती हैं। तो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आने के लिए अपने मोबाइल या लैपटॉप में कोई एक ब्राउजर ओपन करेंगे। ब्राउजर में आपको सर्च करना है R N F I services dot com, तो या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, आप उस पर क्लिक करेंगे। rnfi की सर्विसेज की वेबसाइट पर डायरेक्ट आ जाएंगे। जैसे इस वेबसाइट पर आएंगे कुछ इस तरीके से डैशबोर्ड आपके सामने आएगा। यहाँ पर कुछ फीचर हाईलाइट किए गए हैं, पर इनके पार्टनर देख सकते हैं। ऐसे यहाँ पर आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर इनकी और भी यहाँ पर बताया गया है कि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आपको हेल्प सपोर्ट मिलेगा। और यहाँ पर आप इस कॉलिंग नंबर बताया, कॉलिंग नंबर पर कॉल करके आप twenty four into seven help support ले सकते हैं। इनका मोबाइल ऐप भी लॉन्च किया गया है, मोबाइल ऐप से भी आप यहाँ पर इनकी सर्विसेज इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे आप डिस्ट्रीब्यूटर आईडी हो या फिर रिटेलर आईडी। यहाँ पर हेल्प डेस्क मिलेगा आपको, यहाँ पर कोई रिस्पॉन्स मिलता है, ईमेल का सपोर्ट है, चैट का सपोर्ट है, ऑनलाइन चैट भी कर सकते हैं। और इसके साथ ही यहाँ पर देखेंगे कि इनका बिजनेस कैसे ग्रो करता है। नीचे यहाँ पर इनके प्लेटफॉर्म के बारे में बताया गया है, डिस्ट्रीब्यूटर रिटेलर वर्क करते हैं। इसके साथ ही इसके ऊपर भी वर्क होता है पार्टनर का और इसके ऊपर होता है सुपर डिस्ट्रीब्यूटर का। यहाँ पर नीचे आएंगे तो आईएसओ से सर्टिफाइड कंपनी है और यहाँ पर स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर इसके फीचर और बेनिफिट्स के बारे में बताया गया है। नीचे आएंगे इनकी सर्विसेज आपको मिल जाएगी। व्हाट वी डू, आप क्या कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर सबसे फर्स्ट में देखेंगे डोमेस्टिक मनी रेमिटेंस के साथ ही आपको DMT भी मिलेगा, डोमेस्टिक मनी ट्रांसफर, तो आप डोमेस्टिक मनी ट्रांसफर भी कर सकते हैं। यहाँ पर AEPS मिलेगा, Aadhaar card enabled payment system, यानी आप किसी के खाते से आधार कार्ड के थ्रू पैसे विड्रॉल कर सकते हैं। AEPS का इस्तेमाल करने के लिए आपको बायोमेट्रिक डिवाइस का जरूरत होता है, जिसमें फिंगरप्रिंट स्कैन किया जाता है। आप इसमें से बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं, मिनी स्टेटमेंट निकाल सकते हैं और आप आधार विड्रॉल कर सकते हैं। और इसके साथ ही यहाँ पर देखेंगे आपको BBPS मिल जाएगा, Bharat bill payment system, mobile recharge और यूटिलिटी बिल पेमेंट्स वगैरह कर सकते हैं आप। यहाँ पर आपको सभी तरीके के बिल पेमेंट मिलेंगे, जैसे इलेक्ट्रिसिटी हो गया, फ़ोन हो गया, इंटरनेट हो गया, प्रीपेड पोस्टपेड कार्ड हो गया, रिचार्ज और हो गया, ये सब तरीके का आप बिल पेमेंट कर सकते हैं। नीचे आएंगे एपीआई मिल जाएगा, आप एपीआई भी ले सकते हैं। एपीआई लेने के बाद खुद का एक नेटवर्क बना सकते हैं और जो भी आपका ट्रांजेक्शन होगा तो rnfi के सर्वर पर वर्क करेगा। इसके साथ ही नीचे आएंगे माइक्रो एटीएम की फैसिलिटी मिलती है, माइक्रो एटीएम से कैश विड्रॉल कर सकते हैं, बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं, ट्रांजैक्शन का स्टेटस चेक कर सकते हैं, यानी ट्रांजैक्शन की हिस्ट्री आप चेक कर सकते हैं। नीचे आएंगे, एटीएम मशीन आप लगवा सकते हैं अपने अगर सिटी वगैरह में, विलेज वगैरह में जहाँ भी रहते हैं तो RNFI का आप माइक्रो एटीएम और एटीएम मशीन भी दोनों आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लगवा सकते हैं। नीचे आएंगे, यहाँ पर एसएमएस लॉन्ग कोड मिल जाएगा, retailer distributors के लिए होता है एसएमएस लॉन्ग कोड। नीचे आएंगे, यहाँ पर how we are, ये कैसे वर्क करता है। सबसे पहले यहाँ पर स्टेप है RNFI, उसके बाद मीटिंग होता है, डॉक्यूमेंट का कलेक्शन होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है, उसके बाद अकाउंट क्रिएट होता है, परमिशन मिलता है, उसके बाद आप लाइव आप अपना अकाउंट इस्तेमाल कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट आप यहाँ पर मिल जाएगा, कॉन्टैक्ट टच, यहाँ पर आप जो है तो डिटेल्स फिल करके कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर कौन कौन सी आपको सर्विसेज जो मिल रही हैं, इन पर क्या commission मिलेगा। commission देखने के लिए यहाँ पर हम आ जाते हैं, तो यहाँ पर सबसे पहले देख लेते हैं कि कैसे आपको आईडी मिलेगा, क्या रेट रहेगा। RNFI में distributor id का चार्ज 500 रहेगा और इसके साथ ही यहाँ पर 10 AEPS ID आपको मिलेगी। बहुत सारे ऐसे चैनल हैं जहां पर आपको एक हज़ार नौ सौ रुपये में distributor id प्रोवाइड की जाती है और जो आपकी आईडी बनेगी सिर्फ पाँच मिनट में आपकी आईडी बन जाएगी। इसके साथ ही आपको ये मैंने कॉन्टैक्ट नंबर प्रोवाइड कर दिया है seven zero five three zero four six two nine five. ये नंबर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, वहां से भी आप चेकआउट कर सकते हैं। इस नंबर पर आप WhatsApp कर सकते हैं या फिर कॉल कर सकते हैं और आप यहाँ से आईडी ले सकते हैं। इसके साथ ही अब हम commission की बात कर लें तो जो आपको AEPS रहता है, AEPS में यहाँ पर देख सकते हैं कि ये retailer का commission है। retailer से आपको यहाँ पर पचास पैसे एक रुपए का ज़्यादा commission मिलेगा और जो इनका हाईएस्ट commission होता है साढ़े दस रुपये तक रहता है। यहाँ पर आप commission स्लैब देख सकते हैं, जैसे आपको एक हज़ार से पंद्रह सौ के बीच में साढ़े तीन रुपये commission है, ऐसे ही पंद्रह सौ एक रुपये से दो हज़ार के बीच में चार रुपये का commission, तीन हज़ार एक रुपये से पैंतीस सौ में सात रुपये और ऐसे करके आपको यहाँ पर साढ़े दस रुपये तक commission मिल जाएगा। दस रुपये retailer का है, इससे ज़्यादा ही आपको commission मिलेगा। इसके साथ ही DMT का चार्ज आप देख सकते हैं, DMT का चार्ज यहाँ पर retailer को कितना लगेगा और यहाँ पर चार्ज में कितना कस्टमर का चार्ज लगेगा, retailer को कितना commission आएगा। यहीं पर DMT में distributor का सीन ऐसा होता है कि मान लीजिए आपने retailer को सात रुपये सेट किया है तो दो रुपये का commission आपको बच जाएगा और retailer को यहाँ पर तीन रुपये चला जाएगा। ऐसे ही मान लीजिए कोई retailer ने पाँच हजार का ट्रांजेक्शन किया तो कस्टमर का पचास रुपये चार्ज लग जाता है और उसमें retailer का दस रुपये चार्ज लगेगा और चालीस रुपये का commission retailer को आ जाता है। इसी तरीके से distributor ने सेट कर दिया, मान लीजिए पंद्रह रुपये का चार्ज, तो पाँच रुपये commission जो होता है distributor को आ जाएगा, पैंतीस रुपये retailer को चला जाएगा। इस तरीके से commission DMT का होता है। इसी तरीके से मिनी एटीएम, माइक्रो एटीएम का commission देख सकते हैं, दो सौ रुपये से स्टार्ट हो जाता है और दस हजार रुपये तक आपका ट्रांजेक्शन होता है। और यहाँ पर तीन हजार से चौंतीस सौ निन्यानवे में दस रुपये का commission है। ये बाय डिफॉल्ट कंपनी के द्वारा माइक्रो एटीएम का commission सेट किया जाता है। यहाँ पर retailer का commission बताया गया है। इसी तरीके से distributor का भी commission होता है।
200 से लेकर नौ सौ निन्यानवे के बीच में 50 पैसे का कमीशन बच जाता है। इसी तरीके से ऊपर जाएंगे 1500 से नौ उन्नीस सौ निन्यानवे में एक रुपए का, यहाँ पर 50 पैसे से लेकर एक रुपए तक का कमीशन डिस्ट्रीब्यूटर को बच जाता है और जो आपका retailers होता है उसको हाईएस्ट कमीशन दस रुपए का मिलता है। बहुत कम कंपनियां हैं जो हाईएस्ट कमीशन आपको दस रुपए प्रोवाइड करती है। माइक्रो एटीएम में भी दस रुपए है और AEPS में भी देख सकते हैं retailers को दस रुपए का कमीशन मिल जाता है। इसके साथ ही हम देख लेते हैं यहाँ पर बीबीपीएस में क्या कमीशन रहता है। बीबीपीएस में retailers को फ्लैट एक रुपए और डिस्ट्रीब्यूटर को पचास रुपए कमीशन दिया जाता है। मान लीजिए आपने कोई भी ट्रांजेक्शन किया, या आपका सौ रुपए का ट्रांजेक्शन होता है या फिर पाँच सौ रुपए का कोई भी ट्रांजेक्शन होगा, retailers को फ्लैट एक रुपये मिलेगा और कम पचास पैसे डिस्ट्रीब्यूटर को। जो ये कमीशन होता है ये फ्लैट होता है, यानी इस कमीशन में चेंज नहीं किया जा सकता है, ये कंपनी के द्वारा सेट होता है। इसी तरीके से फ्लाइट बुकिंग पर कमीशन देख सकते हैं कि retailers को हंड्रेड परसेंट टोटल कमीशन रहता है और डिस्ट्रीब्यूटर को जीरो पॉइंट फोर परसेंट का बेस फेयर का कमीशन मिलता है। मान लीजिए बेस फेयर पाँच सौ रुपये है और उसके इंक्लूड जो आपको जीएसटी लगता है उस पर कमीशन नहीं मिलेगा। बेस फेयर में आपको जीरो पॉइंट फोर जीरो का कमीशन मिल जाता है। तो ये दोस्तों कमीशन मैंने आपको डिस्कस कर दिया और कैसे आपको आईडी लेना है। इसके बाद मैं आपको distributor id लॉगिन करके दिखा देता हूं कि क्या इनका डैशबोर्ड होता है, कैसे आपको आईडी क्रिएट करना है। यहाँ पर आपको लॉगिन करने के लिए इनकी लॉगिन की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, rnfi dot in, ये सर्च करेंगे या फिर आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप लॉगिन की वेबसाइट पर आ जाएंगे। लॉगिन की वेबसाइट पर जैसे आएंगे इस तरीके से डैशबोर्ड आपके सामने रहेगा। यहाँ पर आपको अपना यूजर नेम और पासवर्ड डाल के लॉगिन करना होता है। यूजर नेम आप अपना मोबाइल नंबर भी डाल सकते हैं या फिर जो आपको यूजर आईडी मिलती है डी डबल जीरो करके वो आईडी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको कोई एक लॉगिन आईडी लॉगिन करके आईडी दिखा देता हूँ। मैं distributor id लॉगिन करता हूँ। आप टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करेंगे, लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होता है उस पर ओटीपी सेंड किया जाता है। यहाँ पर हमारे नंबर पर ओटीपी आ गया है, यहाँ पर हम ओटीपी डालेंगे और उसके बाद यहाँ सबमिट वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप rnfi में distributor id लॉगिन कर जाएंगे। साथ ही यहाँ पर राइट साइड में देखेंगे तो आपकी distributor id रहेगी जो कोड आपका रहता है और यहाँ पर आपका वैलिड बैलेंस रहेगा जो आपको कमीशन मिलता है यहीं पर आपका ऐड हो जाता है। डिस्ट्रीब्यूटर जो कोड रहता है इस पर क्लिक करेंगे, माई प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे तो आपकी प्रोफाइल आ जाएगी और इसके साथ ही यहाँ पर माई सेटिंग्स पर क्लिक करके यहाँ पर आप अपना पासवर्ड वगैरह चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आपका पूरा डिटेल रहेगा, आपका नाम, फर्म नेम, आपका email address, mobile number, PIN card number और जो भी आपका एएसएम होता है उसका यहाँ पर कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन रहता है, ईमेल एड्रेस वगैरह। ये डैशबोर्ड आप क्लिक करेंगे, डैशबोर्ड पर आ जाएंगे और इसके साथ ही यहाँ पर एक्टिवेट वीआईपी प्लान पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से वीआईपी प्लान आप एक्टिवेट कर सकते हैं। अपने retailers का retailers कोड डालेंगे और यहाँ से एक्टिवेट कर सकते हैं। बैलेंस सर्टिफिकेट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप बैलेंस सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। कमीशन अर्न वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप अपने डेली का कमीशन देख सकते हैं कि कितना कमीशन आपको मिला है, ओपनिंग कितना था, कितना कमीशन आपको मिला है। और इसके साथ ही इनवॉइस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप इनवॉइस जनरेट कर सकते हैं।
और इसके साथ ही यहाँ पर नीचे आएंगे टीडीएस सर्टिफिकेट मिलेगा। थ्री थ्री मंथ में जो भी आपका टीडीएस डिडक्ट होता है तो यहाँ पर आप अपना टीडीएस सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। ई वैल्यू रिपोर्ट पर क्लिक करके यहाँ से वैल्यू रिपोर्ट आप देख सकते हैं। साथ ही यहाँ पर लास्ट में आपको फॉर्म मिलता है, फॉर्म पर क्लिक करेंगे, यहीं से आप नया retailer क्रिएट कर सकते हो, retailer की आप लिस्ट चेक कर सकते हैं। फंड पर क्लिक करके यहाँ से आप फंड ऐड कर सकते हैं अपने retailer का। AEPS आईडी पर क्लिक करके यहाँ पर AEPS id आप परचेज कर सकते हैं। आईआरसीटीसी का डोंगल, पैन कार्ड की आईडी, बीबीपीएस हो गया, सिल्वर पैक हो गया, ये सब जितनी भी आईडी वगैरह होती हैं आप अपने सुपर डिस्ट्रीब्यूटर से भी ले सकते हैं। का commission देख सकते हैं, AEPS का commission आपको मिल जाएगा। तो यहाँ से आप commission स्लैब चेक कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों कि छोटा सा वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए। मन में कोई डाउट या प्रॉब्लम है तो नीचे आप कमेंट्स कर सकते हैं और मुझे Instagram पर फॉलो करके वहाँ भी मैसेज कर सकते हैं, Nilesh zero nine four. Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।